Hello everyone, class 11, miscellaneous examples कर रहे हैं chapter 1 की जिसका नाम है sets Example number 29 अब हम करने जा रहे हैं, जहां हमें बोला गया है, list all the subsets of the set हमें इसमें ये पता होना चाहिए कि कितने subsets बनेंगे and हम ये चीज़ जानते भी हैं कि number of subsets is equal to 2 की power n where n is number of elements in a set, तो देखिए, इस set में आएगा 2 की power 3 क्योंकि 3 elements हैं, इस set में minus 1, 0 and 1 और 2 की power 3 होता है 8 यानि total number of subsets जो आएंगे, वो कितने आएंगे, 8 आएंगे Guys इस बात का खास ध्यान रखिएगा, क्योंकि हम number से ही अंदाजा लगा सकते हैं कि हमें कितने subsets लिखने हैं, बाकी subsets लिखना देख लेते हैं हम, solution है let a is equal to, क्योंकि नाम देना जरूरी होता है किसी भी set को ये हमने इसके elements लिख दिये हैं, now subsets are, हर एक subset curly bracket में होता है ये बात हमें पता है, minus one, zero, one, फिर आएगा, minus one, comma zero, फिर आएगा, zero, one कोई order तो है नहीं है इसका, as we all know, फिर आएगा हमारे पास, minus one, and one देखिए, गिन लीजिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, उसके बात क्या है, every set is a subset of itself तो ये आगया, साथमा, and five, ये आगया, आठमा, so these are the number of subsets इसमें सबसे important ये है, कि number of subsets होता है, two की power n, where n is the number of elements in a set ये हमने पूरा लिख दिया है, इसके बाद हमें पता होना चाहिए, कि इसके two की power three था, eight, और जो भी subsets लिखे हैं मैंने, वो सारे ये हैं I hope you must have enjoyed the question, अगर आपको अच्छा लगा है, तो इसको like, share, or subscribe जरूर कीजिए, पढ़ते रहिए, thank you so much, have a nice day, bye bye